नमस्कार फ्रेंड्स, मैं आप सबका इस चैनल पे तहे दिल से स्वागत करती हूँ। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं और मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि हम और आप मिलते रहें। यहाँ पे मैं कुछ tips और tricks शेयर करूँगी जिसकी वजह से आप अपना ढेर सारा टाइम बचा सकते हैं, खुश रह सकते हैं, बहुत सारा पैसा बचा सकते हैं और काम को बहुत ही सिंपल तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको किससे रिलेटेड tips पसंद हैं।
यहाँ पे मैंने वॉशिंग मशीन में लोड लगा दिया है, जो वन आवर लेगी लगभग। उसी समय मैं घर के दूसरे काम करने वाली हूँ। ये डोर मैट मेरे मेन डोर के बाहर का है। यहाँ पे मैं एक प्लास्टिक का डोर मैट बिछाती हूँ। आप देखिए उसमें कितना कचरा इकट्ठा हो गया है। ये दो डोर मैट इसलिए क्योंकि ये जो प्लास्टिक का है इससे डस्ट और मड तो साफ नहीं होती, बट इसके ऊपर जो मैं कॉटन का डोर मैट रखती हूँ उससे डस्ट वगैरह अच्छे से साफ हो जाती है, पैर क्लीन हो जाते हैं। और नीचे प्लास्टिक का रखा हुआ है इसलिए ये फ्लोर से चिपकता नहीं है और जल्दी ड्राई हो जाता है। यहीं पे जो मेरा सेफ्टी डोर है उसको अगर आप टिका दोगे ना तो वो बार-बार खुल जाता है और फिर नेबरहुड के डोर के पास ही जाके रुकता है, जिससे उनको भी बहुत प्रॉब्लम होती है। तो उसके लिए मैंने अपनी सेफ्टी डोर में एक इस तरह से स्ट्रिंग बांधी हुई है और जब भी मैं बाहर जाती हूँ तो उसको मैं अपने मेन डोर पे हैंग कर देती हूँ ताकि वो सेफ्टी डोर निकले नहीं। क्योंकि अगर आप थोड़ी देर के लिए भी बाहर जा रहे हैं और किसी को बोलिए ए डोर क्लोज कर, तो अच्छा नहीं लगता। मेरी बालकनी का ये नेल तो आपको याद ही होगा। यहाँ पे मैं अम्ब्रेला और रेनकोट हैंग करती थी, लेकिन वो उतना अच्छा आ, काम तो कर रहा था लेकिन नीट लुक नहीं दे रहा था। तो उसके लिए मैंने ये एक फ्रेम बनवाया है अपने लोकल कारपेंटर से और उसमें नीचे एक हुक लगा दिया है ताकि उससे मैं अम्ब्रेला भी हैंग कर सकूं और उस पे एक पॉट रखने की वजह से वो बहुत अच्छा लुक दे रहा है। राइस, दाल या फिर आटा, उनको स्टोर करने के लिए हम इस तरह की स्टील की टंकी ज़रूर यूज़ करते हैं।
लेकिन बारिश के मौसम में उसमें मॉइस्चर बहुत जल्दी चला जाता है और वो ख़राब होने लग जाते हैं। तो उसके लिए आप इन टंकी के अंदर एक बोरी यूज़ कीजिए जिसमें अंदर पन्नी भी लगी हो। मोस्टली जो गेहूँ या चावल की बोरी आती है वो ऐसे ही होती है। मैं गर्मियों में नीम की पत्ती सुखा लेती हूँ और उनको दाल या राइस में ज़रूर डाल देती हूँ, जिससे कि वो ख़राब ना हो। कुछ चीज़ें भगवान के लिए जैसे कि पान की पत्ती वगैरह, तुलसी, आप घर पे ही उगा सकते हैं। ये मेरा प्लांट या जिसको हम बीटल लीफ बोलते हैं वो है। अब इसको ऊपर चढ़ाने के लिए मैंने कपड़े, जो कपड़ा होता है ना, उसकी पतली पतली स्ट्रिप फाड़ के और उससे बाँध दिया है। इसके दो फायदे हैं। पहला कि जो नायलॉन की रस्सी है वो हीट होके आपके प्लांट को ख़राब कर देती है और गर्मियों में वो ब्रेक भी होने लग जाती है। बट ये कपड़े की स्ट्रिंग उनको ग्रो होने के लिए अच्छा सपोर्ट देती है। बारिश में एक और जो प्रॉब्लम आती है ये छोटे-छोटे कीड़े की, जिन्हें हम fruit flies भी बोलते हैं। ये जहाँ भी मॉइस्चर मिलता है वहाँ पे जाके बैठ जाते हैं, स्पेशली फ्रूट्स वगैरह में। तो इसके लिए आप एक कॉटन के कपड़े पे डेटॉल स्प्रे कीजिए और जिस सरफेस पे वो बैठ रही हैं उसको वाइप कर दीजिए। इसका इफेक्ट आपको इमीडिएटली दिख जाएगा कि अब फ्लाइज नहीं हैं। आप ये मनी प्लांट पिछले वीडियो में ईच एंड एवरी कॉर्नर में ज़रूर देखा होगा। तो ये काफ़ी ग्रो हो गया है, तो मैंने उसको वापस एक स्ट्रिंग से सपोर्ट देके बांध दिया है। और ये नीचे की तरफ भी काफ़ी ग्रो होके लगभग नीचे वाले प्लांट को टच करने वाला है। ये वाली प्लांट की कटिंग मैंने आपके सामने लगाई थी। देखिए ये लग चुकी है, इसमें नई लीव्स आ रही हैं। और ये दूसरा वाला प्लांट भी, इसमें देखिए नए नए लीव्स तो कंप्लीट नहीं निकली है, बट नए नए ग्रीन आप बोल सकते हैं बर्ड जैसा बाहर आ रहा है। फ्रिज के नीचे से ओवरफ्लो तो होता ही है पानी कभी-कभी, लेकिन मेरे फ्रिज के अंदर काफ़ी पानी भर गया था। ये देखिए, मुझे लगा मेरा फ्रिज खराब हो गया है, बट एक्चुअली हुआ क्या कि अगर फ्रिज की सेटिंग आपने गलत कर रखी है तो आइस मेल्ट हो जाती है और वो मेल्ट होके वो नीचे वाली ट्रेस में से पीछे जो आपको आउटलेट दिख रहा है वहाँ से पीछे चला जाता है। बट ये ट्रे पे मैंने कभी ध्यान ही नहीं दिया, तो इसका जो ड्रेन होल है वो चोक हो चुका था। जैसे कि हम पनीर या कुछ भी उस पे रखते हैं चीज़ वगैरह, तो वही जाके नीचे वाले ड्रॉर में जहाँ प्याज वगैरह थी उसको खराब कर रहा था। आप देख सकते हैं इसका होल पूरी तरीके से चोक हो चुका था। यहाँ पे यही वही क्या बोल सकते हैं मिल्क दही वगैरह इकट्ठा हो गया था और मैंने कभी नोटिस ही नहीं किया। I am so bad.
तो इसको मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी। सूखे कपड़े से, फ्रीजर से डायरेक्ट निकाल के पानी में मत डालिए, वरना ट्रे क्रैक हो सकती है। इसको अच्छे से पोंछने के बाद आप देखिए कितनी शाइन करने लग गई है और ड्रेन भी क्लीन हो गया है। इसको आप वापस उसी जगह पर लगा दीजिए और वो ड्रेन जो है ना, उसको भी एक बार ज़रूर क्लीन कर दीजिए, कहीं वहाँ भी कुछ ना अटका हो। मशीन, सिलाई मशीन सब कुछ नहीं सिल सकती, जैसे कि ये मेरा मॉस्किटो नेट, ये कॉर्नर से फट गया था। तो नेट पे आप मशीन चलाने के लिए ना बहुत मगजमारी करनी पड़ती है। तो इसको मैं सुई धागे से सिलने वाली हूँ। सुई मैं हमेशा इस छोटे से पाउच में रखती हूँ, वो भी कपड़े में इंसर्ट करके। ये पाउच काफ़ी मोटा है, इसलिए सुई हाथ में चुभने का डर नहीं है। तो देखिए सुई मतलब निडल जिसको बोलते हैं, उससे स्टिचिंग काफ़ी अच्छी हो गई है और पता भी नहीं चल रहा है कि ये मॉस्किटो नेट कभी फटी भी थी। तो छोटे-छोटे रिपेयर्स मेंटेनेंस करना तो लाजमी है। मैं घी ग्लास जार में रखती थी। टाइम के साथ मुझे पता चला कि उनका हैंडलिंग ना बहुत डिफ़िकल्ट है। एक तो वो हैवी होते हैं और फिसलते भी ज़्यादा हैं। तो अब मैं घी स्टील के डब्बे में रखती हूँ। फ़ायदा ये है कि लाइट वेट हो जाते हैं कंपेयर टू ग्लास, उसका कैप हैंडल करने में इजी होता है। तीसरा, अगर सर्दियों में घी जम गया और आपको पराठे वगैरह बनाने हैं तो आप डायरेक्टली उसको हीट अप कर सकते हैं। आपके घर में जब भी पिकल या कोई मसाला पाउच में आता है, स्पेशली पिकल, तो उसको पॉलीथीन में मत रहने दीजिए। आपको निकालने रखने में तो प्रॉब्लम होगी ही, साथ ही पिकल खट्टा होता है जो पॉलीथीन को मेल्ट करेगा और ख़राब कर देगा, तो उसको हमेशा जार में ही रखिए। रोटियां बनाने के लिए मैं परथन को, जो सूखा आटा होता है, उसको थाली में रखती थी, तो उसको कवर करके रखना और मुसीबत का काम। तो अभी मैं उसको एक डब्बे में रखती हूँ जिसका खुद का लिड हो। तो इस तरह से सूखे आटे को हैंडल करना इजी हो गया। अब रोटियां बनाने में भी आसानी होती है। बेडशीट को स्टोर करने के लिए पहले मैं बेडशीट को फोल्ड करके उसका एक पिलो कवर उसी बेडशीट के अंदर डाल देती हूँ। फिर उसको पीछे से पकड़ के उसके दूसरे पिलो कवर में स्टोर कर देती हूँ। बेडशीट को पीछे की तरफ पुश कीजिए और पिलो कवर को आगे की तरफ। इस तरह से आपको एक नीट रेक्टेंगुलर बेडशीट मिल जाती है।
कल का मिल्क मेरे घर में यूज़ नहीं हो पाया तो मैंने सोचा कि उसका खोआ बना लेती हूँ। खोआ बनाने में एक सवा घंटे तो पक्के लगने हैं तो मैंने सोचा उसी समय मैं जो मलाई रखी थी मेरे घर पे उसका बटर बना लेती हूँ। तो उसमें से आधे बटर को मैंने नमक, जिंजर और हल्दी डाल के बटर बना लिया पराठे के लिए और बचे हुए आधे को मैंने पिघला के घी बनाया। जब घी आप पिघला रहे हैं तो उसी गरम घी को इस कटोरे में भी डाल के अच्छे से उसको जो भी मक्खन लगा है उसको यूज़ कर लीजिए। खोआ बनने के बाद इसको भी मैं उसी कटोरे में रखूँगी ताकि घी वेस्ट ना हो। तो खोआ बनने के टाइम में ही मैंने और दो तीन काम कर लिए, जैसे कि बटर बनाना, घी पघला, पिघलाना एक्सेट्रा। अब जो बटर मिल्क बचा हुआ था बटर बनाने के बाद, उसका मैंने हाथ कढ़ी बना लिया। भजिए की कढ़ी हमारे घर में बहुत पसंद की जाती है। तो मैं करती हूँ कढ़ी इंजॉय और आप बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you.
और अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको किससे रिलेटेड tips पसंद हैं।